हेलो गाइस, मैं हूं रंजन मिश्रा और आज हम लोग Coulomb's law पे कुछ क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, यहाँ देखिए क्वेश्चन लिखा हुआ है 10 चार्जेस हैं जो 10 mm, 20 mm, dot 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 100 mm पे रखे गए हैं और सबके चार्जेस हैं 10 to the power -8, 8 into 10 power -8, 27 into 10 power -8, ऐसे ही करके 1000 into 10 to power -8 तक 10 चार्जेस रखे गए हैं। ओरिजिन पे एक चार्ज रखा गया है 1 कूलम का। आपको नेट इलेक्ट्रिक फोर्स ओरिजिन पे बताना है। वीडियो को पॉज करिए और एक बार खुद से ट्राई करिए, अगर होता है तो ठीक है, नहीं तो हम लोग करेंगे। ठीक है, अब हम लोग करते हैं। क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि यहां पे एक रखा गया है Q0, यहां पे एक चार्ज रखा गया है Q1, यहां पे एक चार्ज रखा गया है Q2, यहां पे Q3, dot dot dot. ये Q1 की वैल्यू क्या है, 1 कूलम। ठीक है, ये x equal to 0 है। यहां से यहां का डिस्टेंस r है। ठीक है, और इसकी वैल्यू कितनी की गिवन है, 10 mm, 10 to power -3 metre. ये Q1 है और इसकी वैल्यू कितनी गिवन है, 10 to power -8 coulomb. Similarly जो Q2 है उसका डिस्टेंस कितना गिवन है, 2r, that means 20 mm। और इसका जो चार्ज की वैल्यू गिवन है कितना गिवन है, 8 into 10 to power, that means 2 की पावर 3 Q1। Similarly जो Q3 given है वो है 3 की पावर 3 इंटू Q1। वैसे ही जो Q4 है 4 की पावर 4 इंटू Q1। इस तरीके से चलता गया है। ये 2R है, ये वाला डिस्टेंस 3R given है। ठीक है, इस तरीके से बढ़ता चला गया है। सिंपल सा सवाल है। अब इस आपको देखना है कि नेट फोर्स क्या होगा। तो हमें मालूम है कि जो वेक्टर होता है वो फोर्स जो होता है वेक्टर के हिसाब से जुड़ता है, तो हमें डायरेक्शन चाहिए हर फोर्स की वजह से। अब यहां एक चार्ज है और एक ये चार्ज है। क्वेश्चन को आसान बनाने के लिए, सिंप्लीफाई करने के लिए दोनों का चार्ज पॉजिटिव रखा गया, सबका चार्ज पॉजिटिव है। That means ये इसको रिपेल करेगा इधर की तरफ, जब इसका और इसका बात होगा तो ये वाला भी इधर रिपेल करेगा, जब इसका और इसका बात होगा तो ये भी इधर ही रिपेल करेगा, जब इसका इसका बात होगा सब इधर की तरफ रिपेल करेंगे। एक ही डायरेक्शन में है तो सबका सिंपली ऐड कर देंगे। ठीक है, क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, आपको बस कैलकुलेशन करना है। अब एफ नेट क्या हो जाएगा, 1/4 pi epsilon naught Q naught Q1 upon R square. Second क्या होगा, यहां से यहां वाला, तो ये होगा 1/4 पाई एप्सिलॉन Q naught, और ये कितना है 2 की पावर 3 Q1 upon 2r का होल स्क्वायर। सिमिलरली ऐसे आगे चलता गया है 10 तक। अब इसको सॉल्व कर लीजिए। एफ नेट क्या क्या कॉमन आ जाएगा, 1/4 pi epsilon naught Q naught Q1 upon r square common आ गया, और अंदर क्या बच गया 1 यहाँ पे, और यहाँ पे देखिए 2 स्क्वायर और 2q, 2 बचेगा, 3 करते करते ये 10 तक जाएगा। वैल्यू रखिए 1/4 पाई एप्सिलॉन की वैल्यू हो गई 9 into 10 to the power 9, Q naught है 1 कूलम, Q1 है 10 to power -8 upon are की वैल्यू है 10 mm, that means 10 into 10 to power -3 का होल स्क्वायर। और ये एपी है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, 1 से लेके 10 तक का समेशन आपको पहले से मालूम है कि 55 होता है। इसको जब सॉल्व कर देंगे आप तो ये वैल्यू आती है 4.95 into 10 to power 7 newton. Simple सा क्वेश्चन था ये दिखाने के लिए कि जो कूलम्स फोर्सेस हैं वो क्या है, वेक्टर के हिसाब से जोड़े जाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ क्वेश्चन लिखा हुआ है कि two charges this and this are placed on x axis separated by a distance, where should the third charge be placed such that it will experiences no force। अब इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, ये फोर्स पर भी आता है, इलेक्ट्रिक फील्ड पर भी आते हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पर भी आता है, मैग्नेटिक फील्ड पर भी इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। करंट डिस्ट्रीब्यूशन दिया हुआ है, कहाँ पे नेट फोर्स जीरो होगा, इस तरीके से पूछा जाता है, या नेट फील्ड कहाँ जीरो होता है। इसको समझते हैं। पहले एक चार्ज है, पहले दोनों को पॉजिटिव लेते हैं, ठीक है। अगर ये दोनों पॉजिटिव चार्ज हैं, ठीक, कहाँ रखा जा सकता है ये देखिए। अगर मैं यहां पे रखूं, मतलब ये मान लीजिए Q1 है और ये Q2 है, अगर इसके इधर अगर कहीं भी रखता हूं मैं, इसके इधर या फिर सिमिलर केस है इसके इधर कहीं रखता हूं, तो क्या होगा? अगर मैं यहाँ पे एक Q0 charge रखता हूं पॉजिटिव, तो ये क्या करेगा, इसको दोनों पॉजिटिव है, ये इसको इधर रिपेल करेगा, और ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, ये भी इसको इधर ही रिपेल करेगा। That means दो फोर्स एक ही डायरेक्शन में लग रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि वहां पे नेट फोर्स जीरो पॉसिबल नहीं है। मतलब अगर ये दोनों पॉजिटिव चार्ज होते तो इसके इधर आप नहीं रख सकते थे और इसके इधर आप नहीं रख सकते थे।
ठीक है, अगर ये दोनों निगेटिव चार्ज भी होते तब भी सेम केस होता। अगर ये निगेटिव होता, आप यहाँ पे टेस्ट चार्ज रखते तो ये अपने तरफ खींचता और ये भी अपनी तरफ खींचता, ये इधर की तरफ जाने लगता, तब भी ये स्टेबल नहीं होता। तो एक चीज समझ में आ गया कि अगर दो पॉजिटिव चार्ज हैं और पूछा गया कि थर्ड चार्ज कहाँ रखा जाए कि नेट फोर्स या नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो, तो आपको इसके इधर और इसके इधर तो रख नहीं सकते। ठीक है, इसके बीच में अगर कहीं रखते हैं यहां से लेके यहां तक, तब हो सकता है पॉसिबिलिटी। देखते हैं कैसे। यहाँ पे हमने Q not रखा, ये क्या करेगा, इधर रिपेल करेगा, ये क्या करेगा, इधर रिपेल करेगा। अब अपोजिट डायरेक्शन में फोर्सेज हैं, इस केस में एक पॉसिबिलिटी है कि जीरो हो सकता है। हमने कब डिस्कस किया, जब दोनों चार्ज पॉजिटिव है। अब देखते हैं कि अगर एक पॉजिटिव है एक निगेटिव है तब क्या होगा। अब देखिए, एक चार्ज है Q1 और एक है -Q2। ठीक, अब मैं देखना चाहता हूं कहां रखें कि फोर्स जीरो हो जाए। अब देखिए, अगर मैं यहां पे रखूं, इसके बीच में अगर कहीं रखूं, मान लीजिए यहां रख दिया, तो टेस्ट चार्ज हमेशा हम पॉजिटिव ही लेते हैं इन जनरल। अभी पॉजिटिव है, इसको क्या करेगा, इधर की तरफ रिपेल करेगा, और ये निगेटिव है, इसको क्या करेगा, अपनी तरफ खींचेगा। That means देखिए नेट फोर्स इधर की तरफ लग गया। इसका मतलब कि अगर अपोजिट चार्ज हैं तो उनके बीच में आप नहीं रख पाएंगे, नेट फोर्स जीरो होना पॉसिबल नहीं है। ये बात समझ में आना चाहिए, बाकी सब तो कैलकुलेशन है, बाकी कुछ नहीं। ठीक, अब आते हैं अपने क्वेश्चन पे। ये हमें पता चल गया कि इसके बीच में नहीं रखेंगे, इसका मतलब इधर कहीं रखना पड़ेगा हमें। ये देखिए ये क्या करेगा, इधर करेगा और ये इधर खींचेगा। अब इसको क्वेश्चन करते हैं कैसे होगा। ठीक, अब क्वेश्चन में क्या कहा गया है, देखिए क्वेश्चन में कहा गया कि दो चार्जेज हैं, एक है Q और एक है -3q। क्या कहा गया, एक है Q और एक है -3q, separated by a fix distance d। That means ये d given है। अब हमें दिख गया कि ये अपोजिट चार्जेस हैं तो बीच में नहीं रखेंगे, तो मान लिया यहां पे कहीं पे रख दिया। ठीक है, where should the third charge 2q कहा गया, ये 2q रखें, तो हमने मान लिया कि यहां से ये x distance पर रख दिया। ठीक है, इधर से x distance. ठीक, अब कैलकुलेशन बच गया बस। ये क्या होगा, पॉजिटिव पॉजिटिव, ये इसको इधर रिपेल करेगा, इसको बोल देते हैं F1, और ये निगेटिव है तो ये इधर की तरफ। अब ये अपोजिट हैं, अगर इक्वल हो जाए तो फिर नेट फोर्स जीरो हो गया। इसको मैंने F2 बोल दिया। अब दोनों को इक्वल कर देते हैं और सॉल्व कर देते हैं, ठीक है। अब F1 क्या होगा, F1 इसके और इसके बीच का फोर्स है, that means K, एक है Q और दूसरा है 2Q, तो Q into T 2Q अपन उसके बीच का डिस्टेंस, बीच का डिस्टेंस कितना है x, तो x square. अब ये किसके इक्वल होना चाहिए, F2 के, और F2 कौन सा डिस्टेंस है, यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस होगा, that means ये क्या होगा d plus x, और चार्ज कितना है K, एक है 2q और एक है -3q upon d plus x का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहां देखिए, हमें ये चीज लेने की जरूरत नहीं है, ये चीज हमें लेने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि हम स्केलर फॉर्म में ले रहे हैं। अब यहां से देखिए वैल्यू क्या आ जाएगी, K 2 q square upon x square, ये क्या आएगा K 2 into 3 6 q square upon d plus x का होल स्क्वायर, ठीक। अब यहां से देखिए k से k cancel हो गया और ये 2 से 3 टाइम्स कट गया और ये q square से q square cut गया। यहां क्या बचा है, 1 अपॉन एक्स स्क्वायर बचा है, और ऊपर क्या बचा है 3 अपॉन 6 प्लस एक्स का होल स्क्वायर बचा है, ठीक है। अब ये सिंपल क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, 10th class का मैथ लगेगा, सॉल्व हो जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, क्या हो गया 6, ये 6 क्यों बोल रहा हूं यार बार बार मैं, ये तो d है, d, ठीक है, d plus x का whole square equal to 3 x square, ठीक है। ये कितना हो गया d square plus x square plus 2d x, a square plus b square plus 2ab equal to 3x square। ये एक्स स्क्वायर इधर जाके सबको इधर लेके चले जाइए, तो क्या बचेगा 2x square minus 2d x minus d square। ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, क्या होता है x equal to minus b, ये हो गया 2d plus minus b square minus 4ac। तो बी स्क्वायर कितना हो गया 4d square minus minus plus हो गया 4ac, तो यहाँ ए है 4 into 2 8 and c d square upon 2a, that means ये 4। यहाँ से x निकालेंगे, ठीक है। अब इसको आगे देखते हैं कितना होगा, x equal to 2d plus minus, अब यहाँ देखिए 4d square है तो, और यहाँ पर भी 4 इंटू 2d square है, तो 4d square बाहर लेंगे तो क्या आएगा 2d, और अंदर क्या बच जाएगा 1, यहाँ से 1 बचेगा और यहाँ से 2 बचेगा अपॉन 4। तो ये कट गया 2 2 2 टाइम्स, तो यह हो गया d by 2 plus minus root 3 root 3 by 2 d। अब ये क्या है, माइनस ले नहीं सकते हैं, एडमिसिबल नहीं है, तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आ जाएगी d by 2, d by 2 का 1 आ गया और अंदर बच गया 1 plus root 3। This will be the position from this charge Q। यहाँ पे नेट फोर्स जीरो होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में प्रीवियस क्वेश्चन से थोड़ा सा डिफरेंट है। प्रीवियस क्वेश्चन में कहा जा रहा था कि थर्ड चार्ज पे नेट फोर्स जीरो होना चाहिए, लेकिन यहाँ देखिए क्वेश्चन एक बार पढ़ लीजिए और खुद से ट्राई करिए, ठीक। यहाँ कहा गया है कि दो चार्ज है, एक प्लस क्यू है और दूसरा भी प्लस क्यू है, इसके बीचों बीच सेंटर पे एक थर्ड चार्ज रखा गया है। Show that system is in equilibrium. Underline, यहाँ सिस्टम की बात की जा रही है कि पूरा का पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में है। सिस्टम का मतलब होता है जितने भी चार्ज हैं सारे इक्विलिब्रियम में हैं। हर चार्ज के ऊपर नेट फोर्स क्या है, जीरो है। ये बात समझ में आना चाहिए कि जो नेट फोर्स है हर चार्ज के ऊपर वो जीरो है। आपको सब पे चेक करना पड़ेगा। अब देखिए कैसे चेक करेंगे, क्योंकि ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, इसका चार्ज कुछ भी हो, पॉजिटिव हो या निगेटिव हो, ये तो अगर मिड पे है और ये दोनों इक्वल है तो इस पे नेट फोर्स जीरो होगा ही होगा हर केस में। क्यों? क्योंकि अगर पॉजिटिव है तो इधर की तरफ रिपेल करेगा, ये भी पॉजिटिव इधर की तरफ रिपेल करेगा, क्यू क्यू और ये डिस्टेंस सेम है, क्यू क्यू ये डिस्टेंस सेम है, तो इस पे तो नेट फोर्स जीरो हो गया, इस पे बात करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चाहे वो पॉजिटिव होता चाहे निगेटिव होता, अगर निगेटिव होता तो ये क्या करता, ये अपनी तरफ खींचता और ये वाला अपनी तरफ खींचता, फिर इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस हो जाते और फिर नेट फोर्स जीरो हो जाता है। मतलब इस पे बात करने की अब जरूरत है ही नहीं। अब ये दोनों चार्जेस सेम है तो किसी एक पे बात कर लें कि नेट फोर्स क्या होगा, फिर हमारा काम बन जाएगा। अब सिस्टम को इक्विलिब्रियम में होना है, that means net charge zero होना चाहिए। अब इस पे नेट चार्ज कर रहा हूं, नेट फोर्स जीरो होना चाहिए। अब नेट फोर्स होगा कैसे? इस चार्ज की अगर बात करूं तो ये फोर्स लगाएगा और ये फोर्स लगाएगा। ये कितना फोर्स लगाएगा इधर की तरफ, मान लीजिए F1, ये डिस्टेंस कितना है d/2 और ये भी है d/2। तो ये कितना फोर्स लगाएगा, K Q Q upon d/2 का होल स्क्वायर। ठीक है, ये वाला भी इधर ही किधर लगाएगा, ठीक है, ये वाला भी इधर ही लगाएगा या उधर जिधर भी लगाए हमें मालूम नहीं है अभी, क्योंकि इसका पोलैरिटी हमें मालूम नहीं है तो मैं ऐसे ही लेके चल रहा हूं। ठीक है, ये F2 लगाएगा और इसकी वैल्यू क्या होगी, K Q square upon d square. ठीक, अब इन दोनों फोर्सेस का सम, ठीक है, इन दोनों फोर्सेस का सम जीरो होना चाहिए। ठीक, अब सम कर दीजिए, क्या होगा, K Q Q upon d square into 4 plus K Q square upon d square equal to 0। अब यहां से इसको इक्वल करिए, K Q Q 4 upon d square equal to minus K Q square d square. D square से डी स्क्वायर कट गया, के से के कट गया, एक क्यू से एक क्यू कट गया, तो यहाँ से स्मॉल क्यू की वैल्यू क्या आ गई, कैपिटल क्यू बाई 4। ठीक है, that means ए इसका ऑप्शन हो। मैं रिपीट कर देता हूं, इक्विलिब्रियम ऑफ सिस्टम का मतलब होता है कि net force on each charge must be equal to 0। अब ये दोनों इक्वल चार्जेस थे और सेम पोलैरिटी के थे, इस पे हमने बात नहीं किया क्योंकि यहाँ जीरो हो गया। अब इस पे नेट फोर्स हमने निकाल दिया। ठीक है, अब इसकी वजह से, इस वाले चार्ज की वजह से यहाँ पे फोर्स और इस वाले चार्ज की वजह से यहाँ पे फोर्स, दोनों फोर्स को हमने जोड़ दिया और इक्वल टू जीरो कर दिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन का अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में भी इक्विलिब्रियम पूछा गया है। ठीक है, क्वेश्चन है, एक बार पढ़ लीजिए और खुद से ट्राई करिए। कहा गया है कि चार चार्जेस हैं, फोर चार्जेस हैं, ठीक है, ऐसे four charges equal to minus Q, सबकी वैल्यू क्या है, माइनस क्यू। फिर क्या कहा गया, फिर कहा गया कि a charge small q is placed at its centre. Very good, इसके सेंटर में बैठा दीजिए, कोई बात नहीं, ठीक। अब मान लीजिए नाम रख दीजिए ए, बी, ये सी और ये डी। यहाँ पे ये ओ बोल दीजिए और इस पे चार्ज रखा गया है क्यू, और ये डिस्टेंस क्योंकि स्क्वायर है तो सारे साइड्स इक्वल होंगे, इसको बोल देते हैं आर। फिगर समझ में आया? क्वेश्चन में कहा गया है कि एक स्क्वायर है जिसके कॉर्नर पे चार चार्जेज हैं माइनस क्यू के, सेंटर पे एक स्मॉल चार्ज क्यू रखा गया है, इस तरीके से कि पूरे के पूरे सिस्टम इक्विलिब्रियम में है। पूरा का पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में मतलब ये सारे चार्जेस रेस्ट में होंगे। क्या समझ में आता है? अब इस चार्ज की बात करते हैं, ये तो हमेशा ही रेस्ट में रहेगा। क्यों? चाहे पॉजिटिव हो चाहे निगेटिव हो। अगर पॉजिटिव होता तो ये क्या करेगा, अपनी तरफ खींचेगा और ये अपनी तरफ खींचेगा। ये डिस्टेंस सेम है, ये डिस्टेंस सेम है और चार्ज दोनों सेम है, तो इक्वल एंड अपोजिट फोर्स हो गया। सिमिलरली यहाँ पर भी ये चार्ज सेम है, ये चार्ज सेम है और ये डिस्टेंस भी सेम है, तो इक्वल एंड अपोजिट फोर्स हो जाएंगे। तो इस पे तो बात करने की जरूरत ही नहीं है। जो स्मॉल क्यू है उस पर नेट फोर्स जीरो हमें दिख रहा है। अब क्योंकि ये सारे इक्वल हैं, माइनस क्यू है, तो किसी एक पे अगर मैं बात कर लूं तो मेरी बात बन जाएगी। किस पे बात करें, इसी बात कर लेते हैं, ये वाला बी पे मान लीजिए बात कर लें, तो इस पे चार्ज कितना है, माइनस क्यू, ये भी माइनस क्यू और ये भी माइनस क्यू। क्या होगा, रिपेल आएगा इधर की तरफ। मान लीजिए ये एफ सी है और एफ सी की वैल्यू क्या होगी, K Q square upon R square. समझ में आ रहा है? ये माइनस क्यू, ये माइनस क्यू रिपेल करेगा इधर की तरफ, इसको बोल दीजिए एफ ए, और एफ ए की वैल्यू क्या होगी, same K Q square upon R square. ठीक। अब ये देखिए दो इक्वल फोर्सेज हैं, हमें वेक्टर से पता है कि अगर दो इक्वल फोर्सेज और 90 डिग्री पे हैं तो फिर 45 से या कितने भी एंगल पे हैं, अगर दो फोर्सेज इक्वल हैं तो उसके बीचों बीच रिजल्टेंट निकलता है। अब ये 90 है तो 45 पे, that means इस वाले लाइन में निकलेगा ये, किधर, इधर की तरफ। ये किसके किसके वजह से हो गया, एफ ए और सी का रिजल्टेंट FAC इसको बोल दिया, ठीक है। और FAC होगा क्या, FAC हो जाएगा this square plus this square, क्योंकि A square plus B square का अंडर रूट होता है, तो K Q square upon R square का whole square plus K Q square upon R square का होल स्क्वायर का अंडर रूट। तो FAC क्या आ गया, FAC आ गया, ये दोनों सेम है तो √2 K Q square upon R square आ गया, ठीक है। अब देखिए D की वजह से, D क्या है, निगेटिव, और यहां पर भी निगेटिव, ये भी रिपेल करेगा और इसी लाइन में रिपेल करेगा, that means इसी डायरेक्शन में FD हो गया। और FD की वैल्यू क्या होगी, क्योंकि ये वाला डिस्टेंस कितना होगा, ये R है और ये R है, तो ये √2R हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, K Q square upon √2R का होल स्क्वायर। तो इसको हटा दीजिए, सीधे वैल्यू लिख दीजिए, क्या हो जाएगा, 2R का होल स्क्वायर। अब ये दोनों फोर्स इसी डायरेक्शन में है, तो ये क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। तीन फोर्स की बात हो गई, तीन चार्जेस की बात हो गई, 1 2 3। अब एक ये चार्ज बच गया, ठीक है। अब इसकी वजह से चार्ज कितना होगा, ये डिस्टेंस कितना होगा, ये डिस्टेंस इसका आधा होगा, that means √2R divided by 2, मतलब क्या आ गया, r by √2। तो ये वाला फोर्स कितना हो जाएगा, इधर लिख देता हूं, इसको बोल देते हैं FO। तो ये क्या हो जाएगा, K और चार्ज क्या है, Q Q Q Q upon R upon √2 का होल स्क्वायर। तो ये क्या हो जाएगा, 2K 2K Q Q upon R square, ठीक है। अब यहां देखिए, यहां कहा गया है, कहा the value of Q पूछा गया है। अब यहां देखिए FD और FAC इस डायरेक्शन में है, समझ में आ रहा है, ये हम लोग पहले कर चुके हैं कि FD और FAC इस डायरेक्शन में है, तो ये जो इसकी वजह से फोर्स है must be in this direction, तभी ये यहाँ पे इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश हो सकता है, अदरवाइज एस्टेब्लिश नहीं होगा, क्योंकि फिर अपोजिट फोर्स होंगे ही नहीं। इससे क्या पता चला कि ये पॉजिटिव होगा। पहली चीज क्या पता चल गई कि ये जो स्मॉल q है it must be positive, ठीक है। और ये किसके इक्वल होना चाहिए, this force FD plus FAC must be equal to FO।
ठीक है, अब इसको रख देते हैं और सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, क्या है, F AC plus FD must be equal to FO, ये वाला, और ये वैल्यू रख दीजिए √2 K Q square upon R square plus ये कितना है K Q square upon 2R square equal to 2 K Q Q upon R square. ठीक है, इसको मिटा लेते हैं। अब देखिए R square R square R square cancel, K K K cancel, ठीक है, एक क्यू एक क्यू और एक क्यू यहाँ से कैंसिल। तो यहाँ पे क्या बच गया देखिए, यहाँ बच गया √2 यहाँ से, और एक बच गया क्यू, और यहाँ से बचा क्यू बाई 2, और यहाँ बचा 2q, 2q। तो यहाँ से q की वैल्यू क्या आ जाएगी, q will be, ये q बाहर ले लीजिए, q by 2 और ये अंदर √2 प्लस 1/2, ये आपका मैग्नीट्यूड आ जाएगा और पॉजिटिव होगा। ये क्लियर हो चुका है कि ये पॉजिटिव होगा। ठीक है, समझ में आया? अगेन मैं रिपीट कर देता हूँ, चार चार्जेस थे, चारों निगेटिव थे, 1 2 3 4। इस पे नेट फोर्स हमेशा जीरो था, चाहे ये पॉजिटिव हो चाहे निगेटिव हो। अब किसी एक पॉइंट पे, क्योंकि ये चारों इक्विवेलेंट थे, किसी एक पॉइंट पे हमने नेट फोर्स को जीरो कर दिया। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि एक चार्ज है, उसे दो पार्ट में डिवाइड किया गया है इस तरीके से कि उनके बीच का जो फोर्स है वो मैक्सिमम हो गया। अब ये डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं है, अब इसमें मैक्सिमम मिनिमा का कंसेप्ट आपको लगाना पड़ेगा। मैक्सिमम मिनिमा का जो प्राइमरी कंडीशन होता है वो है कि कोई फंक्शन मैक्सिमा या मिनिमा तभी होगा जब उसका फर्स्ट डेरिवेटिव जीरो होता है। ठीक है, अब यहाँ पे फोर्स को मैक्सिमम होने की बात की गई है, कब? जब चार्ज को डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। ठीक है, that means आपसे पूछा क्या गया है इसमें, that means df upon dq को जीरो करना पड़ेगा।
असल जो कंसेप्ट है ये लगाना है इसमें, ठीक है। अब क्वेश्चन पे आते हैं। क्या कहा गया कि दो चार्ज, एक चार्ज है उसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया, डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए। मान लीजिए कि एक चार्ज है Q, तो दूसरा क्या हो जाएगा Q minus Q। इसके बीच का डिस्टेंस अगर x है तो फोर्स क्या होगा, F will be K Q Q minus Q upon x square. अब इसको थोड़ा सा अलग लिख लीजिए, K Q upon x square into Q minus K Q square upon x square. अब करना क्या है हमें, df upon dq को जीरो करना है, क्योंकि हमें मैक्सिमम कंडीशन निकालनी है। That means इस फंक्शन को हमें स्मॉल q के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, तब जाके हमारी q की वैल्यू आएगी, ठीक है। This must be zero. अब देखिए, differentiation of any function with respect to q, the other terms will be treated as constant. This will be constant and this will be constant. Okay, we have the formula dx x to the power n, it is n x की पावर n minus 1। अब यहाँ पे क्या है, पावर 1 है और यहाँ पे पावर 2 है, तो इसका 1 हो जाएगा। तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आ जाएगा, k q upon x square, और इसका वैल्यू 1 और इसका 2q, तो minus k upon x square into 2q equal to 0। अब ये देखिए, ये पूरा का पूरा कॉमन आ जाएगा, k upon x square, यहाँ हो गया q minus 2q equal to 0। तो यहाँ से स्मॉल q की वैल्यू क्या आ गई, q by 2। तो एक q by 2 होगा तो दूसरा भी q by 2 होगा। This will be the answer. Simple सा क्वेश्चन था, इसमें कुछ खास था नहीं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।